राधे कृष्णा फ्रेंड्स, welcome करती हूँ आप सबका अपने चैनल पे। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ बास्केट या फिर बिस्तर kanha ji के लिए, जिसे हम रुमाल की हेल्प से बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से दो हैंकी ले लिए हैं। आप कोई से भी दो हैंकी ले सकते हो और जिस साइज़ के आप बनाना चाहते हो उस साइज़ के अकॉर्डिंग आप हैंकी का साइज़ सेलेक्ट कर लीजिए। आप दो अलग-अलग हैंकी भी ले सकते हो, जिससे ये एक साइड अलग तरह की लगेगी और दूसरी साइड से अलग। हमें इसमें क्या करना है, सिर्फ तीन स्टिचेस लगाने हैं। सबसे पहले एक स्टिच इस तरह से मिड में लगाना है, स्क्वायर शेप में, साइड्स पे दो दो इंच का मार्जिन रखते हुए। तो ये देखिए, मिड में स्टिच लगाने के बाद इसका ज़रा सा ओपन ओपनिंग रख लेनी है, जिसमें हम कॉटन फिलिंग करेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसे ओपनिंग दी है, तो इसमें से हम इसमें कॉटन फिल कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे फाइबर की जो रुई आती है वो यूज़ की है। अब इस स्टिच को क्लोज़ कर देंगे जहाँ से हमने ओपन छोड़ा था। अब साइड में हमें दो स्टिचेस लगाने हैं, एक बिल्कुल एंड पे जहाँ पे हमारा हैंकी ख़त्म होता है, एक उसके जो है हाफ इंच इधर की साइड, अंदर वाली साइड, क्योंकि हम उसमें डोरी इंसर्ट करेंगे तो डोरी जितना आपको छोड़ना है। तो मैं आपको डिटेल में बताने जा रही हूँ। इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हम इनसाइड वाला स्टिच लगाएंगे। यहाँ पे जो हाफ इंच के मार्जिन के बाद लगना है वो स्टिच लगाएंगे और उसमें भी हम जो है ओपनिंग छोड़ेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने उस स्टिच को भी एक साइड से ओपन रखा है। तो इस स्टिच में भी हम जो है कॉटन की फिलिंग कर देंगे। आपको इस तरह से फिंगर्स की हेल्प से या कोई भी नुकीली चीज़ की हेल्प से आप जो है कॉटन इसमें फिल कर सकते हो। चारों साइड्स पे फिल कर लेंगे। ये देखिए, चारों साइड्स पे फिल हो गई। अब हम एक डोरी लेंगे। आप हैंडमेड या रेडीमेड कोई भी डोरी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे रेडीमेड ली है। इस डोरी को दोनों फैब्रिक्स के बीच में रखते हुए स्टिच लगाएंगे। तो ये देखिए, ये डोरी रखते हुए मैंने स्टिच लगा लिया है। तो ये बिस्तर बन के रेडी है। अब जब भी हम इस डोरी को खींचेंगे तो ये देखिए, ये जो है बास्केट की शेप ले लेगा। और अगर हमें बिस्तर बनाना है तो हम नॉर्मली इस डोरी को ओपन कर देंगे, तो वो एज अ बिस्तर आप यूज़ में ले सकते हो। दो साइजेस आपके पास बन जाएंगे, एक स्मॉल साइज़ जिसे आप एज अ basket यूज़ कर सकते हो, इस पे में आप kanha ji को बिठा भी सकते हैं, सुला भी सकते हैं। आप इसे एज अ इस तरह से भी आप बिस्तर यूज़ कर सकते हो। आप रिवर्सिबल बना सकते हैं। इसके लिए आपको दो हैंकी यूज़ करने होंगे अलग-अलग डिज़ाइन के, या एक प्लेन एक प्रिंटेड, जिससे ये एक साइड पे एक हैंकी आएगा, दूसरी साइड पे एक। तो आपको ये बास्केट कैसे लगी कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। राधे राधे फ्रेंड्स।